हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं lucky sarswat और आज अपन करेंगे 22 सितंबर और 23 सितंबर की जो करंट अफेयर है वो हम करने वाले हैं, जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो कंप्लीट देखना और वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। और हाँ, साथ ही में जो हमारा मंथली करंट अफेयर आ रहा है तो वो भी आप देख लेना, जो कि हमारा एनटीपीसी और ग्रुप डी और एसएससी सीएचएसएल का जो एग्जाम होने वाला है अभी, तो वो उसके लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप वो वीडियो भी साथ साथ में देख लेना, ठीक है। तो उसके अंदर हर महीने के 1200 क्वेश्चन हैं, जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं करता हूँ शुरुआत आज के सबसे पहले पॉइंट से। भारतीय रेलवे द्वारा मनाया जा रहा है स्वच्छता पखवाड़ा, ठीक है। भारतीय रेलवे 16 से 30 सितंबर 2020 तक स्वच्छता पखवाड़ा मना रहा है, ठीक है। यानी भारतीय रेलवे मना रहा है स्वच्छता पखवाड़ा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पखवाड़े के उद्घाटन दिवस पर सभी जोनल रेलवे मुख्यालयों, मंडल कार्यालयों और अन्य प्रतिष्ठानों में रेलवे कर्मचारियों को स्वच्छता का संकल्प दिलाया जाएगा, ठीक है। और पखवाड़े के दौरान प्लास्टिक कचरे के प्रबंधन पर विशेष ध्यान देते हुए स्टेशनों, ट्रेनों, पटरियों, कॉलोनियों और अन्य रेलवे प्रतिष्ठानों को व्यापक साफ सफाई और स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यू यानी UANEP के साथ मिलकर उत्तर रेलवे के माध्यम से रेलवे बोर्ड ने स्वच्छता और पर्यावरण विषय ए पर एक वेबिनार का आयोजन किया है। ये इंपॉर्टेंट है, किसके साथ में ये मिलकर कर रहे हैं, तो ये UANEP के साथ मिलकर उत्तर रेलवे माध्यम है, उत्तर रेलवे, उत्तर रेलवे के माध्यम से रेलवे बोर्ड ने स्वच्छता और पर्यावरण विषय पर एक वेबिनार को आयोजन किया है, ठीक है। उसके बाद में आगे है, कोविड महामारी के कारण 16 सितंबर से शुरू होकर 30 सितंबर 2020 तक चलने वाले स्वच्छता पखवाड़े की शुरुआत के लिए वर्चुअल माध्यम वेबिनार आयोजित किया गया है, ठीक है। आगे है, सत्र के दौरान चर्चा में आए कुछ प्रमुख मुद्दे हैं, उन पे जान लेते हैं। भारतीय रेलवे द्वारा जो उचित ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, पानी की बचत और ऊर्जा संरक्षण आदि के लिए कदम उठाए गए हैं, ठीक है। स्वच्छ भारत मिशन के साथ आईआर पहलों का सम्मिलन हुआ है और रेलवे स्टेशनों को ग्रीन रेटिंग दी गई है। प्लास्टिक कचरे से निपटना है और सर्कुलर इकोनॉमी पर भी दृष्टिकोण इसका रहेगा। यानी ये 6 पॉइंटों पर है वो मुद्दों पर बात हुई थी, ठीक है। ये याद रखना है, ये क्वेश्चन भी ऐसे क्वेश्चन आ रखे हैं एग्जाम्स के अंदर रेलवे के, ओके। आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर 2 है हमारा, भारत के 8 सागर तटों के ब्लू फ्लैग अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल दिए जाने की की है सिफारिश, ठीक है। भारत के कितने सागरों को देने जाने वो ब्लू फ्लैग जो अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल है वो 8 सागरों को दिया जाएगा, ठीक है। पहली बार भारत के 8 सागर तटों की प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल ब्लू फ्लैग जो है प्रमाण पत्र उसकी सिफारिश की गई है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, 8 सागर तटों की प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय इको लेबल फ्लू जो फ्लैग है उसके प्रमाण पत्र के लिए सिफारिश की गई है, ठीक है। इन समुद्र तटों का चयन प्रख्यात पर्यावरणविद और वैज्ञानिकों से बना एक स्वतंत्र राष्ट्रीय जूरी द्वारा किया गया था, ठीक है। यह घोषणा केंद्रीय पर्यावरण और वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है, वो है प्रकाश जावड़ेकर जी ने 18 सितंबर को आयोजित एक आभासी कार्यक्रम के दौरान बात की थी, ठीक है। थोड़ा जो ब्लू फ्लैग है उसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। जो ये ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र है ये foundation for environment education Denmark द्वारा दिए जाने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त इको लेबल है, ठीक है। ये भी नोट करना है आपको, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये डेनमार्क द्वारा दिए जाने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त इको लेबल है, ठीक है। और ब्लू फ्लैग सागर तट विश्व के सबसे स्वच्छ सागर तट माने जाते हैं, ठीक है। ये भी आपको नोट करना है, विश्व के सबसे स्वच्छ सागर तट किसे माना जाते हैं, तो ब्लू फ्लैग सागर तट को। उसके बाद में जो हमारे आठ जो समुद्र तट चुने गए हैं वो कौन कौन से ब्लू फ्लैग के लिए, तो सबसे पहला रहेगा गुजरात का शिवराजपुर तट, ठीक है। उसके बाद में है दमन एवं दीव का घोघला तट, ठीक है। ये क्वेश्चन भी है, आ, मतलब आ सकता है कि दमन एवं दीव के अंदर कौन सा तट है, तो घोघला तट है। आगे कर्नाटक का कास सॉरी कासरगोड बीच, ठीक है। और आगे कर्नाटक का पदुबिद्री बीच, और के केरल का है कप्पड़ बीच, आंध्र प्रदेश का है रुशिकोंडा बीच, और उड़ीसा का गोल्डन बीच, और अंडमान निकोबार का राधानगर बीच। यानी ये आपको आठों के आठों पॉइंट आपको याद होना चाहिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। आगे है आयोजन के दौरान केंद्रीय मंत्री जावड़ेकर ने भारत के इको लेबल तटीय पर्यावरण एवं सुरुचिपूर्ण प्रबंधन सेवा कार्यक्रम के शुभारंभ की भी घोषणा की है, ठीक है। आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर तीन है, फिंच सॉल्यूशंस के ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी में माइनस आठ पॉइंट छः परसेंट गिरावट का जताया है अनुमान, ठीक है। फिंच सॉल्यूशंस ने भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास के लिए जारी अपने पूर्व अनुमान को संबोधित किया है और अब इसने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत का जीडीपी है वो नेगेटिव रहेगा 8.6 तक, ठीक है। और इससे पहले इनका जो अनुमान था वो था माइनस चार पॉइंट पाँच, ठीक है, जो कि अब बढ़कर कितना हो गया माइनस आठ पॉइंट छः तक, ठीक है। साथ ही उसने 2021 और 22 में साल दर है उसके अंदर पाँच परसेंट की वृद्धि का भी अनुमान जताया है, ये भी आपको अच्छे से नोट करना है, ठीक है, फिंच सॉल्यूशंस, ओके। आगे है पॉइंट नंबर चार है, कुपोषण को नियंत्रित करने के लिए आयुष डब्ल्यूसीडी मंत्रालय ने किया है समझौता। पोषण अभियान के तहत कुपोषण को नियंत्रित कर, करने के लिए आयुष मंत्रालय और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के बीच एक समझौते के ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं, ठीक है। ये थोड़ा पढ़ लेना है, इसको देख लेना है, ठीक है।
उसके बाद में जो है दोनों मंत्रालयों के बीच परस्पर सहयोग के विशेष क्षेत्रों में शामिल होंगे, जिसके अंदर आपको ये थोड़ा देख लेना है, पढ़ लेना है इसको, ठीक है। लेकिन ये जो चीज़ है आगे, जो ये क्वेश्चंस हैं, दो इम्पोर्टेंट पॉइंट दे रखे हैं, आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा और यूनानी सिद्ध और होम्योपैथी राज्य मंत्री कौन है, तो वो है श्रीपाद येसो नायक, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री कौन है, स्मृति जुबीनी ईरानी, ठीक है, स्मृति जुबीन ईरानी है वो केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री है। आगे हमारा पॉइंट नंबर पाँच है, अनिल धामसान बने हैं एनटीआरओ के नए प्रमुख। पूर्व रिसर्च और एनालिसिस विंग यानी रो के प्रमुख अनिल धामसान माना को तकनीक राष्ट्रीय तकनीक अनुसंधान संगठन यानी नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का प्रमुख नियुक्त किया गया है, यानी एनटीआरओ का है वो कि वो किसे नियुक्त किया गया प्रमुख, अनिल धमसाना, ठीक है। आगे है धमसाना खुफिया विभाग के पूर्व अधिकारी सतीश झा की जगह लेंगे, ये भी आपको नोट करना है, सतीश झा की जगह कौन ले रहा है, धमाना खुफिया। आगे है धस्माना उन्नीस सौ इक्यासी बैच के आईपीएस अधिकारी, एक पाकिस्तानी विशेषज्ञ है जो फरवरी 2019 में बालाकोट में हुए एयर स्ट्राइक के मुख्य योजनाकार थे, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। जून दो हज़ार उन्नीस में आम चुनाव के चलते उन्होंने अपना विस्तृत जो कार्यकाल शुरू होने से कुछ महीनों पहले पद छोड़ दिया था इन्होंने, ठीक है। उसके बाद में आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर छः है, विश्व बैंक ने मानव पूंजी सूचकांक में भारत को मिला है एक सौ सोलहवां स्थान, ठीक है। विश्व बैंक के मानव पूंजी सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है, एक सौ सोलहवां स्थान मिला है। विश्व बैंक ने the human capital index twenty twenty update human capital in the time of COVID nineteen शीर्षक एक रिपोर्ट जारी की है, उसके अंदर भारत को एक सौ सोलहवीं रैंक मिली है। मानव पूंजी सूचकांक H C I twenty twenty human development practice group और विश्व बैंक के विकास अर्थशास्त्र ग्रुप के बीच एक सहयोग है और मानव पूंजी सूचकांक 2020 में शामिल हुए एक सौ चौहत्तर देशों में से भारत को एक सौ सोलहवां स्थान पर रखा गया है, ठीक है। तो भारत को एक सौ सोलहवें पर रखा है, तो टॉप पर कौन है, तो वो रहा है सिंगापुर, जिसको पॉइंट एटी एट मिले हैं, भारत को मिले हैं पॉइंट फोर नाइन, और हांगकांग और चीन रहा है सेकंड पे, जिसके अंदर पॉइंट कितना मिला है इसको, ये स्कोर मिला है पॉइंट एट वन, और जापान रहा है थर्ड पे जिसे मिला है पॉइंट एट जीरो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। वर्ष 2020 के ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स अपडेट में मार्च 2020 तक दुनिया के एक सौ चौहत्तर देशों की 98% आबादी को कवर करने वाले स्वास्थ्य और शिक्षा डेटा शामिल है इसके अंदर, ठीक है।
इसके बाद में आपको ये दो चीज़ और नोट करना है, स्टैटिक जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? वो है डेविड रॉबर्ट मेल्ग, ठीक है, पहले मालपास थे, ठीक है, अब ये बने हैं डेविड रॉबर्ट मेल्ग, ठीक है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर है। उसके बाद में है पीएम मोदी 2 अक्टूबर को करेंगे वैभव समिट का उद्घाटन, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 2 अक्टूबर 2020 को वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक जो है वैभव समिट उसका शिखर सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे, ठीक है। थोड़ा पढ़ लेना है इसको अच्छे से, देख लेना है, इसके अंदर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे पॉइंट नंबर 8 है, बराक ओबामा ने की है अपने संस्मरण के पहले खंड ए प्रॉमिस्ड लैंड को जारी करने की घोषणा। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने अपने राष्ट्रपति कार्यकाल के संस्मरण के पहले संस्करण जो है उसके अंदर ए प्रॉमिस्ड लैंड को जारी करने की घोषणा की है और ये 768 पन्नों की एक इस किताब में पेंगुइन रैंडम हाउस द्वारा इसको प्रकाशित किया गया है। ये इनकी किताब है बराक ओबामा जी की, ए प्रॉमिस्ड लैंड, जो कि इनकी किताब है बराक ओबामा जी की। इसके अंदर 768 पन्ने हैं, यानी पेज है, जो कौन कर रहा है प्रकाशित, वो कर रहा है पेंगुइन रैंडम हाउस, ठीक है। इसे 17 नवंबर 2020 को 25 भाषाओं में जारी किया जाएगा, ठीक है। ये कितनी भाषाओं में जारी किया जाएगा? 25 भाषाओं में जारी किया जाएगा। ए प्रोमिस जो है ए प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक को दो संस्करणों में से पहला संस्करण है और इस संस्करण में उन्होंने जो है प्रारंभिक राजनीतिक जीवन 2008 के राष्ट्रपति अभियान और 2011 में ओसामा बिन लादेन की मृत्यु के साथ समाप्त उनके कार्यकाल के बारे में जानकारी होगी, ठीक है। आगे पॉइंट नंबर 8 है, विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 सितंबर को। विश्व अल्जाइमर दिवस 21 सितंबर को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, ठीक है, ओके। और विश्व अल्जाइमर दिवस 2020 का विषय क्या था? तो वो था लेट्स टॉक अबाउट डेमनिस जो है वो मनाया गया है, इसका थीम था। विश्व अल्जाइमर दिवस की शुरुआत है 21 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे यानी है वो एडिनबर्ग में 10वीं वर्षगांठ के अवसर पर एडीआई वार्षिक सम्मेलन के उद्घाटन के दौरान की गई थी, ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे में एडिनबर्ग में, ठीक है, ओके। और अल्जाइमर है ये मस्तिष्क से जुड़ी बीमारी है जिसमें व्यक्ति धीरे धीरे अपनी याददाश्त खोने लगता है और इस बीमारी में व्यक्ति छोटी से छोटी बात को भी याद नहीं रख पाता है, ठीक है। इसके बाद में है पॉइंट नंबर 10, अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस दो हज़ार उन्नीस सॉरी बीस को उन्नीस सितंबर को मनाया गया, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस 2020 का मनाया गया उन्नीस सितंबर को, ओके। इसका थीम क्या था? Achieving a trash free coast line, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, थीम बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये सबसे पहले कब मनाया गया था? 1986 में, यानी उन्नीस सौ छियासी में मनाया गया था पहली बार, ठीक है, ओके।
आगे रहेगा अपना पॉइंट नंबर 11, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस है, ये 21 सितंबर को मनाया जाता है। 21 सितंबर को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। हर साल 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। और इसका जो थीम था वो क्या था? वो था शेपिंग पीस टुगेदर, ठीक है, शेपिंग पीस टुगेदर, ठीक है। ये हमारी सॉरी महामारी के दौरान दया भाव, सहायता और आशा बनाए रखने पर आधारित है, ठीक है, ओके। इसके बाद में है जो आगे दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। और जो इसके महासचिव है वो कौन है? श्री एंटोनियो गुटेरस। ये आपको दोनों पॉइंट नोट करने हैं। आगे है पॉइंट नंबर 12 है, राष्ट्रपति ने उच्च शिक्षा में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के कार्यान्वयन पर विजिटर सम्मेलन का किया है उद्घाटन। ओके, आगे है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उच्च शिक्षा राष्ट्रीय नीति जो शिक्षा नीति है उसके 2020 के कार्यान्वयन पर विजिटर सम्मेलन का वर्चुअली उद्घाटन किया है, ठीक है। थोड़ा इसको पढ़ लेना है। और ये 21वीं सदी की ज़रूरतों को पूरा करने की दिशा में शिक्षा प्रणाली को पुनर्जीवित भी करने का इसका उद्देश्य है, ठीक है। थोड़ा सा इसको देख लेना है, इसके अंदर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आगे है एच ओ सी एल जो कि उसके सभी उत्पादों के लिए मिला bureau of Indian standards certification, ठीक है। रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले सार्वजनिक उपक्रम हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड, ठीक है, एच ओ सी एल का फुल फॉर्म है हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड, जो कि उसके सभी उत्पादों के लिए ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स यानी बी आई एस प्रमाण प्रदान किया गया है, ठीक है। इसके बाद में इस रसायन उद्योग की शीर्ष इकाई है वो कहाँ पर है? ये केरल के कोची में, ओके, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। ये हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल्स लिमिटेड के सभी उत्पादों को व्यापक रूप से स्वीकार किया जा रहा है, ठीक है, विशेष रूप से फार्मास्यूटिकल उद्योग में जहां उत्पाद की जो उच्चतम गुणवत्ता की मांग की जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं पॉइंट नंबर 14 पे। पूर्व पीएम एच डी देवगौड़ा ने राज्यसभा सांसद के रूप में लिए शपथ, ठीक है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने कर्नाटक से राज्यसभा के सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण की है। 1966 में यह पहला मौका था जब जेडी नेता उच्च सदन के सदस्य बने थे। श्री देवगौड़ा है ये 1 जून उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 21 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे तक भारत के 11वें प्रधानमंत्री थे। इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर उन्नीस सौ छियानवे तक कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में भी कार्य किया था। ओके, तो ये आपको अच्छे से नोट करना है। आगे चलते हैं।
पीएम मोदी ने बिहार में घर तक फाइबर योजना का किया है शुभारंभ। ठीक है, पीएम मोदी ने बिहार में घर तक फाइबर योजना का किया है शुभारंभ। ठीक है, ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट सेवाओं का शुभारंभ किया है। घर तक फाइबर नाम से एक योजना शुरू की गई है। ठीक है, इस परियोजना को घर तक फाइबर योजना के तहत इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जाएगा और इस परियोजना से है वो पैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस गाँवों को जोड़ा जाएगा। ठीक है, और इससे कोने कोने में है वो इसका डिजिटल क्रांति है वो पहुंच जाएगी। आगे है जो हमारा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार जी है। राज्यपाल कौन है? फागू चौहान जी। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय में राज्य मंत्री कौन है? तो वही है धोत्रे संजय शामराव। ठीक है, धोत्रे संजय शामराव जी क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के राज्य मंत्री है। आगे है पॉइंट नंबर दो, H D F C bank ने की है वीडियो के वाई सी सुविधा की शुरुआत, यानी know your customer now your customer सुविधा की शुरुआत की H D F C bank ने। ठीक है, थोड़ा देख लेना इसको थोड़ा सा, उसके बाद में आगे चलते हैं। पॉइंट नंबर थ्री है I D F C mutual fund ने शुरू किया है सिप इन फिक्स्ड इनकम। ठीक है, I D F C mutual fund ने शुरू किया है सिप इन फिक्स्ड इनकम अभियान शुरू किया है। ठीक है, SIP in fixed income. Okay, इसके बाद में जो है इसका जो एस I F I नामक एक नया कैंपेन निवेशकों को सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान्स के जरिए फिक्स्ड इनकम जो है उसके निवेशों के फ़ायदों के बारे में जागरूकता करने के लिए शुरू किया गया है। ठीक है, थोड़ा पढ़ लेना, इसके अंदर ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आगे करते हैं। I D F C A M C के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? वो है विशाल कपूर। विशाल कपूर जी कौन है? ये I D F C और ए एम सी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी है। ओके, आगे पॉइंट नंबर चार है, वोल्वो कार इंडिया ने लॉन्च की है Volvo car financial service. Important point है। ठीक है, तो वोल्वो कार ने शुरू किया है Volvo car financial service. Okay, इस सुविधा के अंतर्गत कार की एक शोरूम की कीमत 100% तक फाइनेंस सुविधा दी जाएगी और साथ ही विशेष शर्तों के तहत कोई भी जो फॉर जो फोरक्लोजर चार्ज नहीं लिया जाएगा इसमें अंदर। ठीक है, आगे है एच सी एल और गूगल जो है क्लाउड, उसने एच सी एल के एक्टियन के लिए की है साझेदारी का विस्तार करने की घोषणा। ठीक है, एच सी एल और गूगल क्लाउड ने एच सी एल के एक्टियन के लिए की है साझेदारी का विस्तार करने की घोषणा। एच सी एल टेक्नोलॉजी और गूगल जो क्लाउड ने एच सी एल के एक्टियन जो पोर्टफोलियो एक्टियन एवलोच को गूगल क्लाउड पर लाने के लिए अपनी रणनीति की साझेदारी के विस्तार की घोषणा की है। एक्टियन एवलोच एक है वो ये high performance hybrid cloud data जो वेयर हाउस है ठीक है, जिसे ए जो एंटरप्राइजेज के सबसे ज़्यादा जो है डिमांडिंग ऑपरेशनल जो है वो एनालिटिक्स जो वर्कलोड होता है उसको पावर देने के लिए इसका इसका काम किया जाता है। ठीक है, एक्टियन जो एवलोच है ये गूगल क्लाउड के जो है उसके एंथोस एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म का लाभ उठाने वाले हाइब्रिड क्लाउड के माध्यम से गूगल क्लाउड पर आईबीएम जो नेटजा और ओरसेल जो एक्स डाटा होता है उसके पूरा करने में वेयर हाउस को स्थानांतरित करने के लिए इसका आसान रास्ता प्रदान हो जाएगा इसको। ठीक है, थोड़ा सा देख लेना है अब जो भी है इसके अंदर थोड़ा ये लैंग्वेज लिखी हुई है ऐसे ही। आगे है, पीएम मोदी ने चिकित्सा शिक्षकों के लिए जीता है आईजी नोबेल पुरस्कार 2020। इम्पोर्टेंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिकित्सा शिक्षा के लिए वर्ष 2020 के आईजी नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है। ठीक है, ये आईजी पुरस्कार क्या है तो ये देखते हैं। संस्था के मुताबिक उन्हें कोविड नाइन्टीन महामारी के जरिए दुनिया को सीख देने के वैज्ञानिकों के अलावा राजनेताओं में भी लोगों के जीवन को बचाने में अहम भूमिका निभा सकते हैं के लिए सम्मानित करने के लिए चुना गया है। पीएम मोदी ब्राजील के जायर बोल्सोनारो और यूनाइटेड किंगडम के बोरिस जॉनसन और मेक्सिको के आंद्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर और बेलारूस के अलेक्जेंडर लुकाशेंको और यूएस के डोनाल्ड ट्रंप और तुर्की के रेसेप तैयप एर्दोगन और रूस के व्लादिमीर पुतिन और तुर्कमेनिस्तान का जो है वो गुरबुरगली जो बर्दी मुहम्मदोव है वो इस पुरस्कार को साझा करेंगे। भाई ये पूरा का पूरा पॉइंट आपको है वैसा वैसा नोट करना है। इसके अलावा भारत और पाकिस्तान की सरकारों ने संयुक्त रूप से आईजी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 जीता है। ठीक है, ये भी आपको नोट करना है। उसके बाद में इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, नोवाक जोकोविच ने जीता है ट्वेंटी ट्वेंटी इटालियन ओपन का खिताब। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोवाक जोकोविच ने जीता है ट्वेंटी ट्वेंटी इटालियन ओपन का खिताब। नोवाक जोकोविच ने अर्जेंटीना के डिएगो श्वार्ट्जमैन को सात छः और पाँच तीन से हराकर 2020 मेंस सिंगल इटालियन ओपन का खिताब है वो अपना करियर का पांचवा जो रोम खिताब अपने नाम किया है। वही वीमेंस सिंगल में सिमोना हालेप ने चैंपियन कैरोलिना जो है प्लिस्कोवा उसको हराकर छः जीरो से और दो एक से हराकर अपना पहला इटालियन खिताब अपने नाम किया है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हो मेन सिंगल के अंदर नोवाक जोकोविच रहे हैं, वुमेन सिंगल के अंदर जो सिमोन हेलेप रहे हैं और मेंस डबल के अंदर मार्सेल जो मार्सेल ग्रानोलर्स एंड जो होरिका जेबलेस रहे हैं। वुमेन्स डबल के अंदर हेसी सुवेई एंड बारबोरा जो स्ट्राइकोवा है वो रहे हैं। ठीक है, तो ये आपको सारे पॉइंट नोट कर लेने हैं।
आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर आठ पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस 2020 उन्नीस सितंबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस हर साल सितंबर के तीसरे शनिवार को लाल पांडाओं के संरक्षण के मुद्दों के बारे में लोगों में जागरूकता बढ़ाने और समर्थन देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस आईआरपीडी मनाया जाता है। वर्ष 2020 में आईआरपीडी 19 सितंबर 2020 को मनाया गया। ये सितंबर के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है, ये भी आपको नोट कर लेना है, ठीक है। इस दिन की शुरुआत साल 2010 में रेड पांडा नेटवर्क द्वारा की गई थी। 18 सितंबर 2010 को पहला अंतर्राष्ट्रीय रेड पांडा दिवस मनाया गया था, ये भी आपको नोट करना है, ठीक है। लेकिन ये कभी भी सितंबर के कोई डेट फिक्स नहीं है, ये सितंबर के तीसरे शनिवार को होता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सबसे पहले 18 सितंबर को मनाया गया 2010 के अंदर, और 2020 के अंदर 2020 में 19 सितंबर को मनाया गया, ठीक है। आगे है रेड पांडा नेटवर्क के संस्थापक कौन है, तो ये है ब्रायन विलियम्स, ठीक है। मुख्यालय कहाँ पर है, यूजीन ओरेगन में, ठीक है। आगे पॉइंट नंबर नौ है, असम म्यूजिशियन जो है बिजू रंजन चौधरी का निधन हो चुका है। असम म्यूजिशियन बिजू सॉरी विभू रंजन चौधरी का निधन हो चुका है, ठीक है। ये आपको नोट कर लेना है, थोड़ा देख लेना इसके अंदर जो चीज़ भी है। चौधरी जिन्होंने गुवाहाटी दर्शन के पहले धारावी की जीवन और बटोट एक संगीत तैयार किया, वे असम राज्य फिल्म निगम के अध्यक्ष के रूप में सेवानिवृत्त हुए थे, ठीक है। आगे है दस नंबर पॉइंट, पूर्व कनाडाई पीएम जॉन टर्नर का निधन हो चुका है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कनाडा के पूर्व प्रधानमंत्री जॉन टर्नर का निधन हो चुका है। उन्होंने 1984 में केवल उन्यासी दिनों के लिए प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया था, यानी लगभग तीन महीनों के आसपास, जो कनाडा के इतिहास में प्रधानमंत्री के रूप में दूसरा सबसे छोटा कार्यकाल है, ठीक है। इनका जन्म है सात जून उन्नीस सौ उनतीस को रिचमंड इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। अगर पूछ सकता है इससे भी तो सही है हमारा, ये भी नोट कर लेना, ठीक है। जॉन टर्नर उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ बहत्तर तक प्रधानमंत्री पियरे ट्रूडो की कैबिनेट में न्याय मंत्री के रूप में सेवा उन्होंने की थी, ठीक है। और उन्नीस सौ साठ के दशक में समलैंगिकता के अपरा-, जो अपराधीकरण और अन्य सुधारों के गर्भपात के खिलाफ भी उन्होंने बचाव किया था, ठीक है। और उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में ऑर्डर ऑफ कनाडा दिया गया था, ठीक है। आगे है नेपाल के महान पर्वतारोही आंग रीता शेरपा का निधन हो चुका है। नेपाल के महान पर्वतारोही कौन थे? आंग रीता शेरपा। नेपाल के कौन थे? वो थे आंग रीता शेरपा, जो माउंट एवरेस्ट पर 10 बार चढ़ने वाले पहले व्यक्ति नेपाल के आंग रीता शेरपा का निधन हो चुका है। ठीक है, इन्होंने उन्नीस सौ तिरासी से लेकर उन्नीस सौ छियानवे के बीच दुनिया के सबसे ऊंची पर्वत पर कई बार फतेह की है और बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के। बहुत बड़ी बात होती है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई ये, इसके ऊपर 5-6 स्टार लगा लेना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसलिए उन्हें अपने चढ़ाई कौशल के लिए स्नो लियोपार्ड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी आपको नोट करना है। दिग्गज पर्वतारोहण को बिना ऑक्सीजन का उपयोग के लिए अट्ठासी सौ अड़सठ मीटर ऊंचे माउंट एवरेस्ट पर सबसे सफल अवरोही के लिए प्रतिष्ठित गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का प्रमाण पत्र से भी सम्मानित किया गया था। इसके अलावा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने उन्हें दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी में बिना ऑक्सीजन का उपयोग किए सर्दियों में एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति के रूप में भी मान्यता दी थी। यानी ये आपको दोनों पॉइंट है, इनके बारे में जितना लिखा हुआ है ये सब नोट करना है आपको। ठीक है, जितना लिखा हुआ है सब नोट करना है। आगे चलते हैं। भारत ने मालदीव के साथ मिलकर शुरू की है पहली सिंधी कार्गो फेरी सेवा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। भारत और मालदीव द्वारा दोनों देशों के बीच व्यापार को बढ़ावा देने के लिए 21 सितंबर 2020 को पहली बार सीधी कार्गो फेरी सेवा शुरू की गई है। मालवाहक नौक सेवा मालदीव के जो है कुलुद जो सॉरी कुलधुफुशी और माले बंदरगाह को भारत के तूतीकोरिन और कोचिन बंदरगाहों के साथ जोड़ेगी। यह है पहल लागतों में कटौती करने और दोनों देशों के बीच माल परिवहन में लगने वाले समय को कम करने में मदद होगी। भारत और मालदीव के बंदरगाहों को जोड़ने के लिए शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी एससीआई द्वारा संचालित कार्गो फेरी वेसेल एमसीपी लीज का उपयोग किया जाएगा। ठीक है, आगे पॉइंट नंबर तेरह उससे पहले है, sorry, shipping corporation of India SCI के एमडी अध्यक्ष कौन है? तो ये है श्रीमती एच के जोशी। श्रीमती एच के जोशी है, ये एमडी और सीईओ है किसकी? एससीआई के। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1950 के अंदर। यानी आपको तीनों पॉइंट नोट करना है। आगे है पॉइंट नंबर तेरह है फेस्टिवल जो है फेस्टिवल था एक डेस्टिनेशन नॉर्थ ईस्ट 2020 के लोगों और गाने का हुआ अनावरण। ठीक है, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से festival destination north east 2020 the emerging जो डेलीफुल जो डेस्टिनेशंस है उनके लोगों और गीतों का अनावरण किया है। ठीक है, ये थोड़ा सा पढ़ लेना है आपको। ओके, ये देखना है कि यह फेस्टिवल पूर्वोत्तर के हस्तशिल्प और हथकरघा जैविक उत्पादों और सांस्कृतिक मंडलों को बढ़ावा देगा। ठीक है, इस फेस्टिवल को 2018 में चंडीगढ़ में, ये इंपॉर्टेंट है, 2018 में चंडीगढ़ में हुआ था, 2019 में इंडिया गेट नई दिल्ली में हुआ था। ठीक है, लेकिन 2020 में कहाँ पर हो रहा है, तो ये हो रहा है कहाँ पर, ये आप मुझे थोड़ा सा, अगर आपको ऐसा फील हो रहा है कि ये कहाँ पर हो रहा है तो ये मुझे आप बताओगे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख कर। ओके, उसके बाद में आज का लास्ट पॉइंट रहेगा, जम्मू कश्मीर ने national generic document registration system का हुआ है लॉन्च। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन बने हैं? मनोज सिन्हा जी, जो थोड़े दिन पहले ही बने थे। इन्होंने केंद्र शासित प्रदेश के लिए national generic document registration system launch किया है। इस सिस्टम को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी द्वारा विभिन्न प्रकारों और विविधताओं को संबोधित करने के लिए विकसित किया गया है, जो राज्य में स्वरूप भाषाओं और प्रक्रियाओं के सूत्रों के आधार पर प्रबल होगी। सॉफ्टवेयर प्रवर्तन एजेंसियों और आम आदमी दोनों के लिए सूचना और डेटा तक कहीं भी पहुंच को सक्षम बनाएगा। तो ये अपना जो 22 और 23 सितंबर की करंट अफेयर है ये कंप्लीट होती है। और इसके साथ में मैं आपको एक बार फिर से एडवाइस यही करूँगा कि जो हमारा मंथली करंट अफेयर का वीडियोज़ होते हैं वो आप कंप्लीट वीडियो देखो। आपको कम से कम वहाँ से मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ कि आपको एग्ज़ाम के अंदर कम से कम एक महीने से दो से तीन क्वेश्चन एग्ज़ाम में मिल जाएंगे। यानी अगर आप एन टी पी सी से एग्ज़ाम दे रहे हो तो कम से कम मैं अगर आठ महीने के करंट अफेयर बता रहा हूँ तो उसके अंदर कम से कम लगभग अट्ठारह से बीस क्वेश्चन आएंगे, जिसे कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता, कोई भी। ठीक है, तो आप वो वीडियो कंप्लीट देखना। तो थैंक यू दोस्तों, bye bye, take care, see you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, बाय बाय।